नमस्कार आप देख रहे हैं आपका अपना वीब न्यूज चेनल प्रीम पावर हंटर करते हैं शुरुआत आज की प्रमुख खबरों से खबर मध्प्रदेश के उमरिया से उमरिया जीले के लोगप्रियें वैशशवी कलेक्टर स्वारोची सोमवनसी के जन्मदिन के अउसर पर उमरिया जीले की संदेश नाट्य मंच के दौरा हरीजन बस्ती में केक काट कर बच्चों के बीच, चॉकलेट यूंबिस्केट वितर करते हुए चुवा चूत से मुक्त समाज तथा प्रेम और रहिंसा की साथ स्वच्चता का संदेश देते हुए नुकड नाटक कर जन जागरण किया गया। जुक्त के द्वारा बच्चियों के द्वारा कीक कटवा कर संदेश नाटक मंच के द्वारा बच्चों को चॉकलेट यूं बिस्किट बाट कर जनम दिवस को दूमधाम से मनाया गया। सुप्रीम पावर हंटर नियूस के लिए उमरिया से अखिलेश सेन की रिपोर्ट संदेश नाटक मंच के आज हम कलेक्टर स्वाथ ता जनम दिन यहां पर मना रहे हैं आप सब लोगों के साथ में हमारी टीम है इसका क्याना मेर लोना क्याना में बिटा हम सब को हमारी संस्था को इन घरीब हरीजन भाईयों को माताओं बहनों को सब को वो चाहते हैं कि यह मुखेधारा से जोड़ें और आगे आएं उसी सोच के तायत हमें यह महसूस हुआ कि आज जब कि उनके जनम दिन का अवसर है तो हम इनी घरीबों के बीच में इनी छोटे छोटे बच्चों के बीच में उनका यहां पे हम जनम दिन का जो अवसर है इसे धुमधाम से मनाएं हमने सब बच्चों को टौफी बांटी सब बच्चों के साथ में हमने नाच गाना किया खुशी मनाई और कलेक्टर सहाब के इस आज के जनम दिवस के कारकरम के अवसर पे हम लोगों ने एक नुकर नाटा के मादे हम से यह संदेश दिया कि महात्मा गांधी जी की सोच थी कि हम सब लोग मिलके रहें आपस में प्रेम से रहें चुआ छूँच से दूर रहें और हर गरीब के उत्थान के लिए कारे करें इस सोच के तहट आज के दिन को हमने चुना और यह कारकरम संदेश नाटी मंच के द्वारा हमारे साथियों के नतत्त में कंबल और कुछ मिठाईयां बगरा बांट के और हमारे जो एसस्वी कलेक्टर साब हैं उनका जन्म दिन को हमने इस प्रकार से मनाया और मनाना ही चाहिए यह बहुत गर्ब की बात है कि हमारे बीच जासे कलेक्टर यहां पर उपस्तित हैं हमारे जिले के विका अगर वाशियों से कहूंगा कि इस प्रकार से कलेक्टर साब का जो मान सम्मान है वो बढ़ाएं जन्दिन की खुशिया मना करो धन्यवाद भारत के दतराज्यों में तेजी से बढ़ रहे आपके अपने वीब न्यूज चेनल सुप्रेम पावर हंटर को सब्सक्राइब कीजिए और पाए अपने आजपास की तमाम मुख्य खबरे अपने ही मोबाईल पर क्योंकि सुप्रेम पावर हंटर करता है मुद्दो की बात जिन से हैं जन्ता का सीधे सरोकार समझोता नहीं पहल चाहिए